दो नवजातों की ठंड से जमकर हुई यूपी के एक नीम हकीम क्लिनिक में मौत। यूपी के शामली में एक क्लिनिक में रात भर कम टेम्परेचर पर चल रहे एसी की वजह से हुई दो नवजात शिशुओं की मौत। बिना लाइसेंस क्लिनिक चला रही नीतू कुमार के खिलाफ हेल्थ डिपार्टमेंट ने दर्ज की रिपोर्ट। सोमवार को कर लिया गया उन्हें गिरफ्तार। दोनों शिशु अलग अलग परिवार से थे जो कैराना के गवर्नमेंट हॉस्पिटल में 23 सितंबर को पैदा हुए थे। डॉक्टर के कहने पर उसी दिन दोनों को नीतू के निजी क्लिनिक के नर्सरी में शिफ्ट करा दिया गया था। दोनों शिशुओं में से एक के पिता मोहम्मद नाजिम ने कहा कि एसी का टेम्परेचर लो स्पीड पर करके नीतू और दूसरे स्टाफ के लोग सोने चले गए थे। अगली सुबह जब अभिभावक नर्सरी में शिशुओं को देखने गए, तब दोनों शिशु मृतक अवस्था में मिले। दोनों के परिवार ने इस घटना पर अति विरोध दर्शाया और क्लिनिक के प्रति कड़ा कदम उठाने की मांग की। सर्किल ऑफिसर अमरदीप मौर्य ने कहा कि दोनों परिवारों की शिकायत पर नीतू कुमार के खिलाफ एक केस दर्ज किया गया है। आईपीसी के सेक्शन 304 लापरवाही के कारण हत्या और सेक्शन 419 प्रतिरूपण द्वारा धोखाधड़ी के लिए सजा और 420 धोखाधड़ी के तहत कैराना पुलिस स्टेशन में यह केस नीतू के खिलाफ दर्ज किया गया है। शामली के additional chief medical officer doctor Vinod Kumar ने कहा कि निरीक्षण के दौरान यह पाया गया कि डॉक्टर बिना लाइसेंस और मेडिकल डिग्री के क्लिनिक चला रही थी। क्लिनिक को बंद कर दिया गया है और नीतू पर इंडियन मेडिकल काउंसिल एक्ट 1956 के सेक्शन 15, 2 और 3 के तहत भी चार्ज लगाया गया है।